गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। बच्चों, एक बार पुनः Highway Engineering सब्जेक्ट में आप सभी बच्चों का स्वागत है। बच्चों, हम Highway Engineering में सेकंड लास्ट यूनिट, मतलब आपका जो यूनिट होगा ये आपका बच्चों अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस ये नाइन्थ नंबर यूनिट है, सड़क निर्माण यंत्र, रोड कंस्ट्रक्शन मशीनरी। ठीक है, ठीक है। अ, कौन कौन सा हम यंत्र का प्रयोग करते हैं रोड को कंस्ट्रक्शन करते समय, बनाते समय, इसके बारे में हम इस चैप्टर में आपको बताएंगे बच्चों। आपको मैंने पीडीएफ भेज रखा है बच्चों, और एक बार आपसे गुजारिश है कि आप सभी ही जितने भी पीडीएफ मैंने शॉर्ट में करके बनाया है, ऑब्जेक्टिव के नज़रिए से आपको मैंने चूज किया है, तो वो आपको पीडीएफ लगभग 20 पेज का एक पीडीएफ गया होगा और एक दो पेज का आपको ऑब्जेक्टिव उस यूनिट पे गया है। ठीक है बच्चों, तो आप, अ, बहुत ही शॉर्ट में हमने आपको पीडीएफ भेजा है, आपको एक बार खोल के देखिए उसको जो है, अ, पीडीएफ को, क्योंकि उसमें आपको जो जो पढ़ना है सिर्फ ऑब्जेक्टिव के नज़रिए से वही मैंने आपको भेजा है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। ये आपका रोड कंस्ट्रक्शन मशीनरी में आपको ऑब्जेक्टिव में कैसे आपको फोकस करना है उस पर हम डिटेल से चर्चा करते हैं। तो बच्चों, रोड कंस्ट्रक्शन मशीनरी क्या होता है ये मैं आपको सभी को पता है बच्चों कि हमारे इंडिया में सड़क निर्माण के अधिकतम जो कार्य होता है वो श्रमिकों द्वारा संपन्न किया जाता है। ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ, अ, लेबर्स की संख्या बहुत ही आसानी के साथ उपलब्ध है, कम दिहाड़ियों पर भी मिल जाती है। ठीक है, लेकिन पहले ऐसा था, लेकिन आजकल का युग बच्चों किसका हो गया है, मशीनरी का युग हो गया है। ठीक है, तो मशीनों से क्या होता है, अ, इसमें जो है प्रारंभिक लागत तो इसकी काफ़ी होती है, लेकिन बच्चों क्या होता है इससे जो है हम नंबर ऑफ जो मजदूर ज़्यादा लगते हैं उससे बचा जा सकता है, और, अ, देखा जाए तो टाइम जो है, टाइम पीरियड भी जो है कम टाइम में ही काम हो जाता है। ठीक है, तो हम बहुत ज़्यादा फोकस ना करते हुए डिटेल में ऑब्जेक्टिव के नज़रिए से फोकस कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं। तो थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि सड़क निर्माण के लिए बच्चों जो आपको क्या-क्या होना चाहिए। ठीक है, कौन-कौन सी मशीनें हो, उसके लिए हमें क्या-क्या करना है। तो जैसे हम, अ, सड़क निर्माण के लिए हमें जो मशीन उपकरण की आवश्यकता होता है, क्यों होता है, जैसे मिट्टी की कटाई करना, भराई करना, सड़क मिट्टी में जंगल पेड़ पौधों झड़ाई, अ, झाड़ियों को साफ करने के लिए, बिछा, अ, बिटुमन बिछाने के लिए, गिट्टी बिछाने के लिए, ठीक है ना, सड़क पर इसकी रेलिंग करने के लिए, अ, कंक्रीट की सड़क के लिए, अ, कुटाई करने के लिए, सड़कों को रिपेयर करने के लिए, इन सब के लिए हमें क्या है, नेसेसिटी है इस उपकरण की। ठीक, अब हम बात करते हैं सड़क निर्माण यंत्र कौन-कौन से हो सकते हैं बच्चों। देखिए, जैसे देखो बच्चों, मिट्टी कार्य की मशीनरी में यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेगा कैसे बनेगा कि दे देगा, उस यंत्र का नाम दे देगा बच्चों और कहेगा कि इसमें आप बताइए कि कौन से कार्य के लिए यह प्रयोग किया जाता है। ठीक, तो यहाँ पे आप ये चीज़ आप ज़रूर नोटिस कर लीजिएगा, ये आप इम्पॉर्टेंट में आपके पॉइंट को ध्यान रखिएगा बस इतना कि मिट्टी कार्य अगर हमें करना है तो मिट्टी कार्य के लिए कौन-कौन सा उपकरण प्रयोग होता है। देखिए ट्रैक्टर, ठीक, shovel, backhoe, root scrap, root air ripper, scraper, grader, road roller, dozer, drag line, clamshell, scarifier, loader, dumper. ये इतना नाम ध्यान रखिएगा। अगर ये कोई भी नाम देता है बच्चों, चाहे डोजर दे दे, ड्रैग लाइन दे दे, फ्लैश, मतलब ये जो बारह पॉइंट मैंने आपको भी गिनाया, इसमें से कोई भी नाम अगर वो पॉइंट आउट करता है कि ऐसे देगा कि मिट्टी कार्य के लिए इस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, तो ये बारह नाम आपके माइंड में होना चाहिए कि ये जो है उपकरण प्रयोग किया जाता है मिट्टी कार्य के लिए ही प्रयोग किया जाता है। तो उसमें से आपको ये माइंड में सेट होना चाहिए कि ये जो उपकरण है ये मिट्टी के लिए प्रयोग किए जाते हैं। ठीक, तो आपको वहाँ पे क्लिक करना होगा इन्हीं उपकरणों में से जो भी कोई नाम आपको मिलेगा, ठीक, तो वो आपको क्लिक करना हो। तो इसके लिए बच्चों आपको ध्यान रखिए ये कि ट्रैक्टर हुआ, साबल हुआ, backhoe, road scraper, grader, dozer, drag line, clamshell, scarifier, loader, dumper, ये सब जो है सड़क रोलर, ये सब किसमें पक्का में होते हैं, मिट्टी कार्य के मशीन के रूप में प्रयोग होते हैं जब हम रोड कंस्ट्रक्शन करते हैं। ठीक, नेक्स्ट अगर हम बात करें बच्चों बिटुमन के लिए, ध्यान रखिएगा बिटुमन मिश्रण में बिटुमन के लिए हमें कौन-कौन सा प्रयोग होता है, bitumen boiler, bitumen sprayer, bitumen मिश्रक, ठीक, aggregate heater pan, masonry paver, ठीक है, ये प्रयोग होते हैं। अब बात आती है बच्चों की एक कंक्रीट मिक्सर, कंक्रीट के कार्य के लिए, कंक्रीट मिश्रण के लिए कंक्रीट मिक्सर हो गया, कंक्रीट वाइब्रेटर हुआ, ये जो है कंक्रीट मिश्रण मशीनरी में प्रयोग किए जाते हैं। ठीक, ये बच्चों आपको, ये आपको मोटे तौर पे आपको ध्यान देना है। ठीक है, अब देखिए, अब ये चीज़ें जो, जो डिटेल में दिया है, ये आप ट्रैक्टर से सभी लोग परिचित हैं। अगर इससे कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा तो आपको आई थिंक आप आसानी के साथ कर लेंगे कि ट्रैक्टर से जो है किस काम में लिए किया जाता है, तो आप उसमें ऑप्शन देखेंगे तो आपके माइंड में बन जाएगा। ये बताने की ज़रूरत नहीं है। डोजर, डोजर में थोड़ा सा देख लीजिए, डोजर किसके लिए प्रयोग करते हैं, अभी आपने पढ़ा था डोजर जो है बच्चों ये बुलडोजर, डोजर इसे सामान्यतः बुलडोजर भी कहते हैं। डोजर ऊंची भूमि नीची भूमि को काट कर समतल करने तथा मिट्टी को समेटने सौ मीटर, ध्यान रखिएगा, समेटने के लिए सौ मीटर दूरी तक के लिए काम में आता है। बस इतना आपको ध्यान रखना है, इतना ही पॉइंट आपको अपने उसमें नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब इसमें से आपको कुछ नहीं करना है, आपको डिटेल में हम नहीं हम कहेंगे आपको डिटेल में आप उसको पढ़िए बच्चों, क्योंकि आपका जो पेपर होने वाला ऑब्जेक्टिव होने वाला है, तो बस वही ऑब्जेक्टिव में आपको क्या-क्या बस ध्यान देना है, बस उसी को मैं पॉइंट आउट कर रहा हूँ। चलिए, तो पावर सावेल, ठीक, <clears throat> तो पावर सावेल बच्चों क्या होता है, ये जो है ये चट्टानों को छोड़कर कटा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ है, ड्रिप जुड़ा होता है, आगे मिट्टी, ये आगे बढ़कर मिट्टी काटता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये क्या काम करता है, मिट्टी काटने के लिए कार्य में होता है। तो इसके उपकरण के बारे में दिया है और ये बहुत ज़्यादा डिटेल से नहीं पूछता है, बस ये पूछेगा पावर सावेल यूज किया जाता है, ठीक, ठीक है। तो ये जो है बच्चों क्या है, सभी प्रकार की मिट्टी चट्टान को छोड़कर जो है हम प्रयोग करते हैं। अर्थ वर्क में भी इस, मतलब मिट्टी के कार्य में प्रयोग किया जाता है, बस ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। ड्रैग लाइन, यहाँ पे देखिए ये भी क्वेश्चन पूछता है, ड्रैग लाइन, ड्रैग लाइन क्या है, तो आप ड्रैग लाइन कहेंगे एक क्या है, रोड कंस्ट्रक्शन का उपकरण है, ठीक, वहाँ ऑप्शन में दिया होगा किसका, किसमें प्रयोग किया जाता है, तो आप लिखेंगे सड़क निर्माण के उपकरण के रूप में प्रयोग किया जाता है। या फिर ऐसे क्वेश्चन बनेगा इसको किस लिए प्रयोग किया जाता है, तो ये लाइन आप ध्यान रखेंगे, ड्रैग लाइन शावल में कहीं उत्तम होता है क्योंकि खाई में उतारने की आवश्यकता होती है, इसकी मिट्टी काटने वाले बुकेट को किया जाता है। यह पानी के भीतर नदी, नाले, नहर, तालाब आदि में खुदाई कर सकता है। यहाँ पर ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। ये है जो है बच्चों, नदी हो, नाला हो, नहर हो, तालाब हो, उसमें जो है यह खुदाई कर सकता है ड्रैग लाइन। अगर जैसे पानी वाला, जैसे पानी से ग्रसित है ज़मीन, ठीक है, तो वहाँ पे आपको रोड ले जाना है, तो वहाँ पे जो है बच्चों, तो ड्रैग लाइन जो है वहाँ पे प्रयोग किया जाता है। नदी, नाले, तालाब आदि की खुदाई करने के लिए जो है ड्रैग लाइन प्रयोग किया जाता है। इसको नोट कर लीजिएगा। आपको जो मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया था बच्चों, उसमें ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो ध्यान रखिएगा ड्रैग लाइन किसमें प्रयोग किया जाता है, ठीक, समझ में आ गया। तो पानी में जो कार्य होगा मिट्टी का, उसके लिए ड्रैग लाइन का प्रयोग करते हैं, ठीक है बच्चों। <clears throat> चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं बैक हू। यहाँ पे देखिए बैक हू, ये भी बच्चों किसके में प्रयोग किया जाता है, ये भी मिट्टी कार्यों के लिए ही प्रयोग किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। हू को मिट्टी खुदाई करने वाले कुदाली भी कहते हैं, बस इतना ध्यान रखना है, बाकी आपको नहीं ध्यान रखना है कुछ भी, बस जितना मैं बता रहा हूँ बस उतना ही आपको ध्यान रखना है। अब बच्चों ध्यान रखना है clam shell, clam shell, clam shell प्रयोग किया जाता है। तो क्लैम सेल जो है ढीले पदार्थों जैसे बालू, बजरी, पथरी, चूरा, कोयला आदि के, के उठाने में जो है काम में प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखिएगा।
ये क्या काम करता है? ये उठाने के लिए काम करता है, ठीक है। जैसे क्रेन की रस्सी द्वारा बंद अथवा खोला जा सकता है, उसी प्रकार से होता है बच्चों। ये जो है, ये आप पॉइंट ये नोट कर लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में आप नोट बना रहे होंगे वहाँ पे आप नोट कर लीजिएगा। क्लैम सेल ढीले पदार्थ जैसे बालू, बजरी, पत्थर, चूरा, कोयला आदि के हस्तन में काम आता है। यह कूप, नींव, खाइयाँ, सीवर, मैनहोल खुदाई करने के भी काम आता है। ध्यान रखिएगा, खाइयाँ, सीवर, मैनहोल की अगर खुदाई करना है तब भी हम क्लैम सेल का प्रयोग कर सकते हैं, <clears throat> ठीक है, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं रूट स्क्रैपर। यह भी आपको मैंने बताया बच्चों कि ये जो है मिट्टी के कार्यों के लिए कहता है, यह कठोर मृदा वाली पथरीली भूमि के लिए जो है काटने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। देखिए ये जैसे आप जो ट्रैक्टर होता है, जैसे आप जो हल होता है ना ट्रैक्टर में जो लगा होता है, ठीक है ना, वो काट काटने वाला, तो वही चीज़ है, ठीक। ट्रैक्टर के पीछे बांट दिया जाता है, भूमि के काटने के लिए लगाया जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये, ये आप ध्यान रखिएगा, रूट स्क्रैपर क्या है, कठोर मृदा वाली पथरीली भूमि को ढीला करने उखाड़ने में काम आता है, ठीक। स्कैरीफायर देख लीजिए बच्चों, यह जो है कठोर मृदा पुरानी या पुरानी डामर जैसे की सड़क है, उसको समान गहराई में ढीला करना हो, उखाड़ना हो, तो उसके लिए हमें स्क्राई स्कैरीफायर का प्रयोग करना होता है, ठीक है। स्क्रैपर क्या होता है बच्चों, स्क्रैपर देखिए यहाँ पे आपको लगा हुआ है, ये ये खुरचनी होती है, ये मिट्टी के हल्के कार्यों के लिए प्रयोग करता है। स्क्रैपर मिट्टी खोदने, उठाने, ले जाने के लिए जो है इसका हम प्रयोग करते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। लोडर देख लीजिए, लोडर बच्चों क्या हो, यह कटी हुई मिट्टी पत्थर पत्थर जो है बजरी बालू एक स्थान से उठाकर जो है दूसरे स्थान पर हम ले जाते हैं, समझ में आ रहा है, यह उठाने का काम करता है लोडर, ठीक है। अब ग्रेडर क्या होता है बच्चों, यह जो है बच्चों ग्रेडर जो होता है यह मशीन ऊंची नीची भूमि के परतों में समतल करने, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये पूछ सकता है कि ग्रेडर क्या करता है, तो ये लाइन आप सिर्फ याद रखना, ये मशीन ऊंची नीची भूमि की परतों में समतल करने भरने के काम में आता है। बस इतना पॉइंट ध्यान रखिएगा, इतना माइंड में ध्यान रखिएगा कि ये इसलिए प्रयोग होता है, बस यही पूछ सकता है आप, बहुत ज़्यादा नहीं पूछेगा आपको। देखिए नेक्स्ट रोलर, सड़क रोलर की बात कर रहा है बच्चों, तो सड़क निर्माण मशीनरी में रोलर का विशेष स्थान है। जलबद्ध मैकडम से इसका आपको सभी को पता है, इसमें आपको कोई बताने की जरूरत नहीं है। रोलर मोस्ट इम्पॉर्टेंट है बच्चों। तो क्यों किया जाता है रोलर, मिट्टी की सड़क गिट्टी और संघनन करने के लिए, कंपैक्ट करने के लिए मिट्टी को रोलिंग प्रयोग कहते हैं। और जो रोलर जो होता है बच्चों, दो से टन तक, ध्यान रखिएगा, याद कर लीजिएगा, दो से पंद्रह टन भार वाले लगभग होता है, इसको ध्यान रखिएगा जरूर। अब कितने प्रकार का होता है, हस्तचालित स्पाट पहिए वाला, रबर वाला और सी फुट रेलर, ये जो है इतने प्रकार के होते हैं, ठीक है बच्चों। तो I think आप इतना जितना मैं बता रहा हूँ सिर्फ ऑब्जेक्टिव बेस के नज़रिए से बता रहा हूँ बच्चों, आपको बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं पढ़ना। मैं आपको बता रहा हूँ कि जितना मैंने पीडीएफ भेजा है आपको मैं शार्ट में पीडीएफ करके भेजा हूँ, उसमें आप वीडियो देखेंगे तो वो आप वीडियो में उसी पीडीएफ को मैं बता रहा हूँ, उसमें से आपको क्या क्या पढ़ना है, कितना सिर्फ ऑब्जेक्टिव में नोट्स कैसे आपको तैयार करना है, कैसे आप इस यूनिट से क्वेश्चन बन सकता है, उसी में फोकस कर रहा हूँ। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया यहाँ तक। ये, ये, ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा, ये पूछ सकता है बच्चों, इसको नोट कर लीजिएगा ऑब्जेक्टिव में <clears throat> कि जो रोलर होता है, आ, आ, हल्का रोलर कब कहेंगे, छः टन से कम होगा तो हल्का रोलर होगा, आठ से दस टन होगा तो मध्यम रोलर होगा, बारह टन से ऊपर होगा तो भारी रोलर होगा। ठीक है बच्चों, तो ये आपका इस पे यूनिट पे जो है जो आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं ऑब्जेक्टिव, उस पर मैंने आपको बता दिया है बच्चों। और आप लोग एक बार पीडीएफ अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आप वैसे ही कहानी जैसे पढ़ लीजिएगा, और ये आप वीडियो एक बार देख लीजिए। बस बच्चों आपका इस यूनिट से क्वेश्चन जो है आपका I think पूरा का पूरा अगर आता है, उसे एक आध एक दो क्वेश्चन आएगा बच्चों, ठीक है, तो उसमें से आपको यहाँ से क्वेश्चन मिल जाएगा।